बाडमे नगर परिशत द्वारा सिंधरी चोराहा से सिंधरी रोड तक इन दिनों नाले के उपर बने इस्थाई और इस्थाई अतिकमन को हटाये जा रहा है शुक्रवार को जिला कलेक्टर अरुन परोहित ने सिंधरी सरकिल का दोरा किया इस दोरां जिला कलेक्टर ने अधिकारियों को जल से जल नाले के उपर से अतिकमन हटाने और नाले की सफाई करवा कर नाला शुरू करवाने के नर्देश दिये इस दोरा नगर परिशत के अधिकारी उनके साथ रहे बरसाद के दिनों में बाड़ में सहर के पास बसीव कॉलोनियों में जल भराओ की स्ततियों के 27 माधवान के लिए नगरपरिशत के अधिकारियों की देख्रेक में अतिकर्मन रोधी रस्ते दोरा पिछले 3 दिनों से नाले के ऊपर से कई अतिकर्मन ध्वस्थ दोरा yeah तीन दिन से की जा रही अतिकर्वन रोधी कारवाई के बीच सुक्रवार को जिला कलेक्टर अरुनकुमार पुरुईत ने मौक्य का जाय जा लिया इस दोरान जिला कलेक्टर ने नगर परिश्य दोरा अब तक हटाए गए अतिकर्वन को देखने के साथ नाले में पानी की नि दिकारियों को सक्थ लर्जे में इडाय दी कि आगामी वर्षाथ से पूर इस नाले को अतिकर्मन मुक्त करने के साथ ही पानी निकाशी की विवास्ता सुचारू कर दी जाय था कि लोगों को बार बार जल भराव की परिशानी का सामना ना करना पड़े जिला कलेक्टर के द गौटलब हैं कि सहर के बलदेवनगर, रामनगर, रिको, अद्यविक चेत्र, सहित कई कॉलोनिया में बरसात के दिनों में जल भराव हो जाता हैं जिसको लेकर लोगों द्वारा बार बार शिकायते की जा रही थी इनी शिकायतों के बाद वाडवे नगर परिशेद्वारा सिन्जरी चौराय से सिन्जरी रोड तक नाले के उपर बने इस्थाई और आइस्थाई अतिकर्मन हटाने का अभियान शुरू किया नगर परिशेद्वारा अब तक सिन्जरी सर्किल से 132 के वी GSS काफी हत कच्चे और पके निर्मान जो की नाले की उपर बनाए गए थे उन्हें ध्वस्त कर दिया गया है वही अब नगर परिशेद्वारा कई जगाँ से नाले में जमा गंदगी को साफ करने के साथ सक्तिग्रस नाले को दूरुस्त किया जा रहा है सुकरवार को जिला कलेक्टर अरुन पुरुईत ने सिन्दी सरकल की दोरे के दोरान बाड मेर उपकन अधिकारी समदर सिंग भाटी नगर परिशेद के अधिकारी योगेस आचादे सहित कई अधिकारी वर करमचारी मौजूद रहे